शिव स्तुति को पंचतंत्र वन पे है, एक छोटा सा प्रयास है, हमारा यूट्यूब चैनल है, तो उसको बहुत एकांत में जाके सुनिए। सत्रह पद हैं, दुनिया भर के हम हॉर्न वॉर्न सुनते रहते हैं, दुनिया भर के गाने वाने सुनते रहते हैं। पंचतंत्र वन पे जाएं, सत्रह पद हैं, उनको एकांत में सुने, उनको पहले धीरे धीरे कान में घुलने दीजिए। जब वो कान में घुलेंगे आपके, तो ऑटोमेटिक वो आपके कंठ में स्थान प्राप्त कर लेंगे। और कान से जहां कंठ में पहुंचे तो वो मतलब आपके चित्त में भी आ जाएंगे, आपके चरित्र में भी आ जाएंगे और आपके चिंतन में भी आ जाएंगे। और जब शिव चित्त चरित्र और चिंतन में हो तो फिर आपके जीवन जो होगा वो निश्चित रूप से शिवमय हो जाएगा। शिव अर्थात कल्याणकारी। कल्याणकारी मतलब सिर्फ आपके लिए कल्याण नहीं, आपके संपर्क में आने वाली जो भी सृष्टि होगी वो आपका मित्र हो, अमित्र हो, आपका हितैषी हो या आपका अहित साधक हो, उसके सबके कल्याण को हम और आप साधने की दिशा में बढ़ जाएंगे। तो ऐसी हमारी प्रार्थना है भैया। तो उस प्रार्थना, ये तो मतलब भोगे हुए सत्य बोल रहा हूं मैं, ये अनुभवजन्य सत्य साझा कर रहा हूं, क्योंकि एक बार करके देखें कि मेरा ये मानना है कि कुछ चीज़ें होती हैं जो बोली नहीं जाती, करके देखी जाती हैं। ये कोई होम्योपैथी की दवाई नहीं है कि आज खाई तो छः महीना बाद असर पड़ेगा, ये तो एलोपैथी है। आप आज खाओ, सर दर्द है, शाम को आपको सर दर्द ठीक हो जाएगा। लेकिन क्योंकि ये कहा जाता है कि अकीदत, इबादत, मोहब्बत करके तो देखो, अकीदत, इबादत, मोहब्बत करके तो देखो, गुलामी संत और भगवान की खाली नहीं जाती। लेकिन बस यही है कि भर के कर लें, एक बार करके देख लें। और यहाँ पर जैसे आप बैठी हैं, आपका नाम क्या है मैम? हाँ, श्रुति के बाजू में डॉक्टर राखी तिवारी, बिल्कुल चित्त लगा के सुन रही हैं। आपको बात समझ में आ गई हमारी बात। श्रुति भी, श्रुति भी चित्त लगा के, यहाँ पे जितने मैं देख रहा हूं, हालांकि सबके चित्त लगे हैं, सबके चित्त लगे हैं। बीच बीच में मुझे ही संकोच हो गया था बोलते बोलते कि आए थे हरिभजन को होटल लगे कपास। <laughs> मतलब आए थे भैया अवार्ड सेरेमनी में, पता नहीं ये कौन सी चक्कर, ये कौन सी कि भैया ये कथा मथा प्रवचन प्रवचन ये सब, ये दंड फंद हम सुन सुन के हमारे कान थक चुके हैं। लेकिन ये कथा प्रवचन नहीं है, ये तो अपने मन की व्यथाओं के समाधान का जो हमको परम पूज्य दद्दा जी के माध्यम से अपने जीवन में अनुभवजन्य सत्य मिले हैं। तो मुझे लगा कि जब आपने अपना श्रेष्ठ मुझे दिया है, अपना श्रेष्ठ मतलब अपना समय, तो मुझे भी आपको अपना श्रेष्ठ दे देना चाहिए जो मुझे मेरे गुरुदेव से मिला हुआ है। तो वही मैं अनुभवजन्य सत्य आप सबके साथ यहाँ पे साझा कर रहा हूँ।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.